इस बर पुष्पा बाव ने बावर सिंग को नहीं सभी पबलिक को नंगा कर दिया है क्योंकि इस बर पुष्पा नेशनल खिलाडी नहीं तो आज हम पुष्पा टू फिल्म की एंडिंग के उपर चर्चा करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले पुष्पा टू फिल्म की एंडिंग एक ऐसी जगह पर फिल्म के मेकर्स ने समाप्त की कि आप आपको फिर से पुष्पा पार्ट थिरी का इंतजार करना पड़ेगा जिसका नाम है पुष्पा थिरी रैंपेज पर रैंपेज सब्द का मतलब होता है एक गुरूप बनाकर किसी पर जबर्दस्त प्लानिंग से अटेक करना जैसे केजेप चैप्टर टू के अंदर हुआ था जब अधीरा ने रोक की भाई की उपर अटेक किया था लेकिन अब पुष्पा थिरी फिल्म की कहानी क्या होगी ये हम एक दूसरी वीडियो में डिसकस करेंगे जो जल्द ही आपके सामने आएगी देखको वेसे पुष्पा टू फिल्म की स्टोरी कुछ खास नहीं है लेकिन जिस तरह फिल्म के डारेक्टर शुकुमार ने इसे प्रजेंट किया है वो एक गोड लेवल का काम है जिसने इंडिया के सभी रिकोर्ड उखाड कर फेक दिये है पुष्पा टू फिल्म की बती जी को उठा ली जाता है तो अब अपना पुष्पा भाव जिसके पास पावर है पूरे स्टेट को कंट्रोल करने की क्योंकि पुष्पा भाव ने अपने एक दोस्त को स्टेट का सीएम बनाया था यानि अब उसी स्टेट में रूल पुष्पा का होगा जैसे पुष् पुस्पा के दोस्त केशाव के पास फोन आता है और फिर उन्हें लड़की के बारे में पता चलता है लेकिन वो उस लड़की को छोड़ने की बजाये 10 करोड की डील करते हैं और इसी के साथ साथ उनकी एक और शर्त और होती है कि वहाँ पर पुस्पा को अकेला आना पड़े और तब तक वो सभी लोग पुस्पा भाव का मजाक उड़ाते हैं उसको साड़ी पैनाते हैं और उसको मारते हैं तब ही एक और विलन की एंट्री होती है जिसे बुलाया गया था पुस्पा भाव को मारने के लिए लेकिन जैसे उसे यह पता चलता है कि उसे पुस्पा भा सकता है तुम्हें नहीं पता और फिर वो जल्दी से पुस्पा भाव को मारने लगता है लेकिन तभी सेंट्रल मिनिस्टर का भतीजा उसे रोक देता है और पुस्पा भाव की भतीजी को बलाकर उसके साथ छेड़ शाड़ करता है और पुस्पा को बताता है कि हमने इस जवाब action sequence था हो और सुकुमार सर आपने जो scene create किया है इसके लिए आपको 21 तोपो की सलामी love you सुकुमार सर क्योंकि इस फिल्म को देखने वाली सभी पब्लिक इस action sequence को अपनी जिंदिगी से कभी भी नहीं बुला पाएगी और ये मेरी guarantee है क्योंकि unbelievable scenes, unbelievable काम, unbelievable energy और unbelievable अलु अर्जुन की performance मतलब सब कुछ फाड दिया जिसके बाद पुस्पा जो अपनी बतीजी को घर ले जाता है तब पुस्पा का वो भाई जो पुस्पा को मिशा ठेज पोचाता था उसे नाजायज के ताने मारता था वो माफी माँगने और अपनी बेटी का साधी का कार्ट देने के लिए उसके घर पर आता है जिसके बाद पुस्पा अपनी बतीजी की साधी में जाता है और वहाँ पर पुस्पा की family complete हो जाती है और फिल्म खतम अब रुको तब ही साधी में कोई bomb blast करता है फिल्म का मज़ा उठाई है क्योंकि ऐसे फिल्में 10-20 सालों में सिर्फ एक बार ही बत दी है और अगर इसी के साथ हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना शियर करना कमेंट करना फिर मिलते हैं कल नई वीडियो पे तब तक के लिए बाई बाई और उलन और जुन सार आपको मेर और उल्ली और जुन सार आपको मेरा दंडवत परना मैं इस तरह की एणरजी के लिए लावच बैर कल लोड़ा लाजवाब लाजवाबला जवाब सेनाऊ